नमस्कार मित्रों, स्वागत है आपका। तो आइए शुरू करते हैं वीडियो। मित्रों, आज का हमारा प्रसंग है भगवान शिव माता पार्वती ने दुनिया का पहला शिवलिंग कहाँ पर स्थापित किया था। मित्रों, वीडियो अच्छी लगे लाइक सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा। गुप्तेश्वर महादेव मंदिर अति प्राचीन मंदिर है। यहाँ जो शिवलिंग है वह स्वयं भगवान भोलेनाथ और माता पार्वती द्वारा स्थापित है। नर्मदा पुराण, रेवाखंड, भागवत गीता में भी उल्लेख है कि नर्मदा परिक्रमा के दौरान इस शिवलिंग का दर्शन करना आवश्यक है। मंदिर में ही नर्मदा कुंड है जो सदैव नर्मदा जल से भरा रहता है। शिवलिंग के पास ही माता पार्वती की भी प्रतिमा है। बताया जाता है कि शिवलिंग गुफा में होने से यह मंदिर गुप्तेश्वर महादेव के नाम से जाना जाता है। पुजारी परमानंद बताते हैं कि पहले यह क्षेत्र दारुकावन के नाम से जाना जाता था। तब भगवान शिव और माता पार्वती भ्रमण करते हुए यहाँ पहुंचे थे। वन में ऋषि तपस्या कर रहे थे। ऋषियों की पत्नियां भी यहाँ मौजूद थी। तब माता पार्वती ने भगवान शंकर से ऋषियों की तपस्या भंग करने की जिद की, जिस पर भगवान शंकर बाल रूप धारण कर नग्न अवस्था में नृत्य करने लगे। भगवान के नृत्य से ऋषियों की पत्नियां प्रभावित हुई। यह देख ऋषियों को गुस्सा आया और भगवान शंकर को श्राप दे दिया, जिसके बाद भगवान का लिंग गिर गया। यह देख ब्रह्मा और विष्णु प्रकट हुए और कहा कि जिन्हें श्राप दिया है वह स्वयं भगवान शिव है, लेकिन श्राप वापस नहीं हो सकता था। तब ऋषियों ने भगवान को उपाय बताया कि भगवान को पुनः लिंग कैसे प्राप्त होगा। ऋषियों ने कहा कि शंकर भगवान को शिवलिंग के रूप में यहीं रहना होगा। शिवलिंग पर जब महिलाएं जल चढ़ाएंगी, पूजा करेंगी, तब धीरे धीरे श्राप का असर कम होगा। तब भगवान शंकर और माता पार्वती ने पास ही नर्मदा नदी से एक पत्थर लिया और अनादि लिंग के रूप में उसकी यहाँ स्थापना की, जो अब गुप्तेश्वर महादेव के नाम से जाना जाता है। परमानंद केवट का कहना है कि भगवान शिव ऋषि अगस्त्य मुनि के इष्ट देव है। कई बार यहाँ चमत्कारिक घटनाएं भी हुई। रात रुकने वाले संतों के मुताबिक उन्हें रात में घंटियों और आरती की आवाज सुनाई देती है। उनका मानना है कि अगस्त्य मुनि गुप्त रूप में यहाँ आते हैं और शिव की आराधना करते हैं। परमानंद कहते हैं कि सन उन्नीस सौ चौरासी में चंदनपुरी बाबा यहाँ आए थे। उन्होंने ही मंदिर का जीर्णोद्धार करवाया था। बाबा चंदनपुरी का यह मानना था कि यही दुनिया का पहला शिवलिंग है और यहीं से शिव पूजा शुरू हुई थी।